Hello students, I am Sadhana Kumari from Mahatma Gandhi Shikshan Sansthan Darbhanga, वर्ग पंचम, विषय Sanskrit. बच्चों, आज मैं आपका chapter-16 जिसका कि शीर्षक है संगते प्रभाव। संगते प्रभाव का मतलब होता है कि आप जैसे कि संगत में रहते हैं उसका प्रभाव। तो यह जो है एक बहुत अच्छी कहानी है जिसे कि मैं पढ़कर इसके हिंदी अर्थ के साथ आपको बताऊंगी। तो आइए देखते हैं आपका chapter-16 जिसका कि शीर्षक है संगते प्रभाव। बच्चों, आपका chapter-16 जिसका कि शीर्षक है संगते प्रभाव, संगति का प्रभाव। इसमें बहुत अच्छी स्टोरी है जिसे कि मैं पढ़कर आपको हिंदी अर्थ के साथ बताती हूँ। आप सभी बच्चे भी ध्यानपूर्वक इसे सुनिए एवं इसे खुद से भी पढ़ने का प्रयास कीजिए। पुरा एकस्मिन् वने एकः मुनिः वसति स्म। पुराने समय में एक वन में एक मुनि रहते थे। सः मुनि द्वौ खगौ अपालयत्। वे मुनि जो थे उन्होंने दो पक्षी को पाला था। मुनि ताभ्याम प्रकामं स्नेहन्ति स्म। मुनि उन दोनों पक्षियों को बहुत प्यार करते थे। तौ खगौ नित्यम ईशं भजतः स्म। वह जो दोनों जो पक्षी थे वो नित्य प्रतिदिन क्या करते थे, ईश्वर के भजन करते थे। एकदा एकः संतः तस्मिन् आश्रमे आगतः। एक दिन क्या हुआ, एक संत उनके आश्रम में आए। वो जो ऋषि थे उनके मुनि के आश्रम में आए। सः एकं खगम अयाचत। उन्होंने देखा बहुत अच्छा वाणी, वो जो था पक्षी जो था बहुत सुंदर बोलता था, तो उन्होंने एक खग को, एक पक्षी को मांग लिया। मुनि तस्मै संताय एकं खगम अयच्छत। उन मुनि ने उन संत को एक पक्षी दे दिया। अपरस्मिन् दिने एकः चौरा अपि आश्रमे आगच्छत्। अगले दिन क्या हुआ, कुछ अगले दिन एक चोर उनके आश्रम में आया। सः अपि अपरं खगम अयाचत। उसने भी एक खग पक्षी को मांग लिया। मुनि तम अपि अपरं खगम अयच्छत। और फिर मुनि ने भी उन्हें अपना पक्षी जो था उनका वो उसे दे दिया। किंचित समयानंतरे सः मुनि तौ खगो द्रष्टुम इच्छत। कुछ दिन के बाद मुनि जो है, मुनि को दोनों पक्षी को देखने की इच्छा जगी। अतः सः प्रथमं चौरस्य समीपम अगच्छत। तो उन्होंने क्या किया कि पहले वो चोर के पास गए, उनके नज़दीक गए। तत्र एकस्मिन् पिंजरे स खग स्थितः आसीत्। उन्होंने देखा कि वो एक पिंजरे में पक्षी था। खगः तं मुनिं दृष्ट्वा अवोचत। पक्षी ने मुनि को देखा और बोला, गृह्णातु गृह्णातु मारय मारय लोंठ लोंठ इति।
तो पकड़ो पकड़ो, मारो मारो, लूट मतलब लूटपाट के लिए जो वो लोग चोर सब जो अपना वो करता था, जो बोलता था उन्होंने लूटो लूटो आदि सब बात वो वो पक्षी बोलने लगा। एतत् वचनं श्रुत्वा मुनि अति दुखितो जा, दुखितो जाता। यह वचन सुनकर मुनि बहुत दुखी हो गए। दुखी मनसा सह आश्रमं प्रत्यागच्छत्। दुखी मुनि जो थे वो दुखी मन से अपने आश्रम आ गए। अन्यस्मिन् दिने सह संतस्य आश्रमम् अगच्छत्। अगले दिन वो अब दूसरे दिन वो क्या हुए तो उन संत के आश्रम में गए। यदैव मुनि आश्रमे अप्रविशत तदैव एकस्मिन् वृक्षे स्थित खगः मुनिं न्यवेदयत्। जब वो वो मुनि के आश्रम में प्रवेश किए तो उन्होंने एक वृक्ष पर जो था स्थित था वो खग पक्षी, उन्होंने मुनि से निवेदन किया, मुनिवर आगच्छतु आसने तिष्ठतु। तो उन्होंने मुनि से कहा, जैसे मुनि प्रवेश किए तो खग जो था वो बोला कि मुनिवर आइए आसन पर बैठिए। अस्माकं आश्रमे भवतः स्वागत स्वागतम, हमारे आश्रम में आपका स्वागत है। कथय अपि कुशलम, क्या आप कुशलतापूर्वक से हैं। खगस्य वचनं श्रुत्वा सः अति हर्षितः अभवत्। पक्षी के वचन को सुनकर वह बहुत खुश हो गए। खगाय च आशीर्वचनम अकथयत, और और पक्षी को आशीर आशीर्वाद सब दिए। प्रहृष्टमनः मुनि निज श्रम निजाश्रमं प्रत्यागच्छत् अविचारयत् च, और खुशी मन से मुनि अपने आश्रम में आए और विचार करने लगे। सत्संगति कथय किं न करोति पुंसाम, और उन्होंने सोचा कि सत्संग सत्संग जो है सत्संग सत्संग मनुष्य का किस किस प्रकार से भला नहीं करते, अर्थात अर्थात सत्संगति मनुष्य का हर तरह से जो है कल्याण करती है। यदि आप अच्छे के पास गए, यदि अच्छे के संगति में आए, अच्छे लोग की संगति में आए, तो आपका भी संगत के प्रभाव से आपके आचरण में भी बदलाव आएगा। लेकिन यदि आप बुरे बुरे लोगों की कुसंगति में फंस जाते हैं तो आपका आचरण भी कुछ न कुछ प्रभाव जरूर उस पर पड़ जाता है, अच्छे और बुरे का। इसीलिए जो कहा जाता है कि सत्संगति मनुष्य का किस किस प्रकार से भला नहीं करते, अर्थात संगति मनुष्य का हर तरह से कल्याण करती है। तो यह जो था, ये जो कहानी मैंने पढ़ाया यहाँ पर सत्संग संगति प्रभाव, इसे मैंने पढ़कर इसके हिंदी अर्थ के साथ आपको बता दिया। आप सभी बच्चे भी इसे खुद से पढ़ेंगे एवं इसके हिंदी अर्थ के साथ जो है तो आप पढ़ेंगे तो आपको भी बहुत सारी बात जो है इसमें इसका जो है आप अनुवाद यदि करना होगा, यदि इसका हिंदी में अनुवाद पूछेगा तो आप अच्छे से उसे कर पाएंगे।
बच्चों, आज मैंने आपका chapter-16 जिसका कि शीर्षक है Sangteh prabhabah, ये इसको पढ़कर इसके हिंदी अर्थ के साथ मैंने बता दिया है। आप सभी बच्चे भी इसे ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे। आगे के कार्य को लेकर मैं फिर उपस्थित होंगी। तब तक के लिए धन्यवाद।